non-renewable resources जो फिर से इखर पैदा नहीं किये जा सकते वो वाले resources मतलब खतम तो खतम substances whose stock get reduced मतलब कम होना है are gradually exhausted with the use are termed जैसे जैसे हम उसे use कर रहे है फिस वह मतलब खतम हो रहा है और दुबारा नहीं आएगा are termed as non-renewable resources ठीक है नोन लगा है मतलब दुबारा नहीं है दे आर एक जोस्टेबल मतलब खतम तो खतम they cannot be renewed or recovered उनने recovered नहीं किया जा सकता सब्सक्राइब कर सकते हैं कुछ चीजों को पटीने नहीं किया जा सकता their quantity is more or less fixed quantity मतलब fixed type of quantity है मतलब जो है उतना ही है उससे ज्यादा तो होगा नहीं होगा तो बहुत ज्यादा टाइम लगा बहुत ज्यादा टाइम लगा और कम जासे हम यूज करेंगा वैसे वह कम होता चला जाएगा ठीक है their quantity is more or less fixed quantity because their formation takes long time long geological period of millions of years जिसे लगेंगे बढ़ने के लिए तो इससे क्या मतलब उससे बढ़ना तो भूली जाओ बहुत लंबा टाइम लगा these resources can never be renewed or replenished कि जैसे कि एक्जाम्पिल है coal petrol limit mineral मतलब यह बहुत पहले का है जो processing होते होते बढ़ना है तो हमारे पास जो है वह limited है ठीक है अब हम इससे बढ़ने के लिए बहुत millions of years फिर से लगेंगे तो अच्छा है कि से limited में ही यूज किया जाए सके ना बैटर हूँ उतना अच्छा है तो non renewable resources मतलब जो resource एक store है उसमें से जितना यूज करें उतना खतम हो रहा है और से दुबारा नहीं लेका आजा सकता हूं